बात करने में व्रिश्व राश्वि के लोगों के बारे में बतलब की नंदी बेल शुब रत्न होता है हीरा शुब रुद्राक्ष है छो मुखी रुद्राक्ष और शुब संक्या है छे इन लोगों के शुब दिन है शुक्रवार और श्रानिवार और बुद्धवार इन लोगों का स्वभाव जानते हैं रुषब राशी के लोग जीवन में धीरे धीरे आगे बढ़ना और कम बोलना पसंद करते हैं वह एक पहाट के तरह ठोस और स्थीर होते हैं और कुछ भी उनकी शांतिकों भंग नहीं कर सकता रुषब राशी के लोग किसी भी मामले में धकल देना पसंद नहीं करते और वह अपने काम से ही मतलब रखते हैं अगर आप रुषब राशी के लोगों को तंग नहीं करेंगे तो वो अपने आप में संटुष्ट रहेंगे अगर आप उनको तंग करेंगे तो वो प्रुषब राशी के लोगों के कंदे और चाती बहुत चोड़ी होती है प्रुषब राशी के लोग चाहे लंबे कतके हो या छोटे कतके लेकिन उनका शरीट सर से लेकर पाओं तक संतुलित होगा अगर उनके मन में मन के अनुसार काम नहीं होगा तो रुषब राशी के लो मूल तोड से अडिक होते हैं और हर चीज को संभाल लेते हैं रुशब राशी के लोग अपने परिवार और घर से बहुत प्रेम करते हैं और ये लोग अपने परिवार के साथ और अपने घर के साथ ही रहना पसंद करेंगे बडलाव से रुशब राशी के लोगों को परेशानी होती है एक रुशब राशी के व्यक्ती का प्यार सरज, साधा और इमांदार होता है अब इनकी शक्तियों के बारे में जानते है ज्यादातर रुषव राशी के लोग वर्षो तक भावनात्मक और शारीरिक भोज बिना कोई शिकायत करे शान्ति से उठाते हैं जितनी ज्यादा परेशानिया बढ़ती हैं उनका सामना करने के लिए रुषव राशी के लोगों में उतनी ज्यादा शक्तिया आती है अपने परिवार और दोस्तों से राशी की व्यक्ति की इमानदारी और स्नेह की कोई सीमा नहीं होती ऐसा बहुत ही कम होता है जब भुशब राशी के लोग में कुरूरता दिखती है या वो लोग बढ़ला लेने की कोशिश करते है आम तोर पर ये लोग का शरीर बहुत ही स्वस्तों और शक्तिशाली होता है ये लोग दिरे दिरे लेकि निश्ची दुरूप से बड़े व्यापारिक समराज्य बनाते है ये लोग अपने परिवार की शुरूवात थोस निव के साथ करते हैं और दिरे दिरे उनको बड़ा बनाते हैं इन लोगों को बहुत सारा धन कमाना बहुत ही अच्छा लगता है और शक्ति अरजित करना भी पसंद है पुरुषप राशी के व्यक्ति का दिल बहुत ही उदार होता है और अपनी जेब सच्चे या बुरो दोस्तों के लिए हमेशा खुली रहती है इन लोगों की कमजोरियों के बारे में जानते हैं रुषप राशी के लोग शारीगे ग्रूप से शक्तिशाली और सोस्त होते हैं लेकिन एक बार बिमार बढ़ने पर उन्हें ये ठीक नहीं लगता उसका एक कारण है कि ये लोग डोक्तर की बातें कम ही मान में इसके अलावा ये लोग अशावादी भी नहीं होते जिसके कारण उन्हें ठीक होने में समय लगता है प्रुषप रशी के केहें लोगों को घटशानी भी हो सकती है इन लोगों दोस्तों यह थी जानकारी रुषब राशी के बारे में अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब